तो composite functions के बाद जो है ना हमारा next topic inverse functions है ठीक है inverse functions की definition अगर आप मुझसे पूछोगे ना तो inverse function को मैंने define इस तरह किया है reverse of a function ठीक है बोल्ट पर बहुत सारी चीजे लिखी है मैं systematic order में इसको explain करता हूँ जा रहा हूँ ठीक है और जो भी key points है just write them down और उसको लिखते रहो और फिर कोई चीज नहीं समझ में आती तो आप लोग जो है वो मुझसे पूछते रहना हो मेरी आवाज और screen clear है ठीक है outputs है जिनको हमने y से denote किया है y की सारी values है अगर मैं कोई function apply करता हूँ x पे in order to get the y ठीक है यह हमने function का concept discuss किया था कि हर x की एक value पे y की एक value होती है यह function का हमने concept discuss किया था inverse function का मतलब है कि मैं ulti direction में move करूँ for example पहले मैं अपने output पे input पे function apply करके output हासिल करता हूँ यह तो normal procedure है ठीक है यह तो function है लेकिन अगर मैं आपको output देके बोलूँ कि मुझे input चाहिए तो वो जो आप direction में जाओगे ना वो कहलाता है reverse of a function मतलब inverse function for example मेरे पास इस तरह लिखावा है कि f of 1 is equals to 2 मतलब मेरे पास एक function है जिसमें मैं one value डालता हूँ ठीक है तो मुझे जो answer मिलता है वो मिलता है 2 यह forward direction है यह तो function है लेकिन अगर मैं reverse जाना चाहूँ अगर मैं इसकी उल्टी direction में जाना चाहूँ for example मैं output को use करके input हासिल करना चाहूँ तो यह कहलाता है inverse of a function तो उसको मैं इस तरह लिखूँगा कि f minus 1 जो हमारा function होता है उसके उपर power वो जो positive 1 होती है लेकिन जब आप inverse of a function लिखोगे तो inverse पे आप negative 1 power use करोगे ठीक है for example मैंने यहां भी लिखावा है if f of x equals to y then f minus 1 of y will be equals to x मतलब यह दोनों एक दूसरे के inverse हैं उलट है input पे function apply करूँगा तो output मिलेगा output पे inverse apply करूँगा तो input मिलेगा यह इसकी बिल्कुल सी definition है inverse of a function is basically reverse of a function ठीक है अगर मैं reverse कर दूँँ तो मुझे वापस original मैं जगा पे आ जोगा for example इसकी simple अगर मैं समझाने की कोशिश करूँ कि कि तुम अपने घर से 10 km आगे जाते गर में पहुंच जाओगे तो यह basically आपका एक तरह से reverse का phenomenon है कि in order to get the original thing back I use reverse या inverse function इसी तरह कि मैंने और भी example लिखी है for example f of a equals to b एक function है जिसका input a है मैं उस input पे जब function apply करता हूँ तो मुझे answer मिलता है b ठीक है b मेरा कोई भी output है और अगर मैं वापस input आसिल करना चाहरा हूँ मैं चाहरा हूँ नहीं और मुझे वापस input चाहिए तो मैं क्या करूँगा अपने output पे inverse function apply कर दूँगा तो f of minus 1 b is equal to तो मुझे वापस अपना input मिल जागा जिसको मैंने यह बोला था ठीक है तो यह हमारे पास जो है वो inverse function है inverse function को समझाने के लिए मैंने यहां एक tip भी लिखी है f minus 1 को बिल्कोल जैसे हम indices में करते थे ना मतलब हम power positive करने के लिए flip कर लेते थे तो यहां यह मतलब नहीं है इसका ठीक है आप f of minus 1 को 1 upon f नहीं लिखोगे यह जो minus 1 है यह सिब आपको यह बताएगा कि यह inverse function है मतलब मैंने function को reverse कर दिया है इसको समझने के लिए मैंने एक औ multiply by 2 किया है ठीक है input को multiply by 2 किया तो मेरे पास आगया 2x और फिर मैंने उस 2x में 3 को आइट किया तो मेरे पास जो final function बन गया वो मेरा function बन गया 2x plus 3 ठीक है input मेरे पास x था और मैंने उस पे जो है वो दो set of operations apply करके मैंने उसको 2x plus 3 बना दिया अब अगर मुझे वापस x चाहिए I want to get my input back मुझे input चाहिए वापस यह जो मैंने काम किये हैं सबको मुझे जो हटाना है मुझे वापस मेरा input चाहिए तो मैं क्या करूँगा reverse direction में जाओंगा सारे उल्टे काम करूँगा for example मैं इसको y suppose कर लूँगा ठीक है और चुकि यहां मैंने add किया था 3 तो अब मैं subtract करूँगा 3 यह inverse function है ठीक है जब मैं इसको subtract करूँगा 3 तो यह क्या हो जाएगा y minus 3 और यहां मैंने multiply by 2 किया था तो अब मुझे इसका reverse करना पड़ेगा means divide by 2 तो y minus 3 को जब मैं divide by 2 करूँगा तो मुझे y minus 3 upon 2 आ जाएगा तो यह समझ लो कि अगर 2x plus 3 एक function है तो इसका जो inverse होगा वो होगा y minus 3 divided by 2 यह कैसे आया मैं इसको अभी explain करूँगा examples भी share करूँगा तो यह और clear हो जाएगा इसको समझाना बस इ 2x plus 3 एक function है 2x plus 3 एक function है input मेरे पास x है ठीक है input x है मैं उस पर 2x plus 3 जो है वो एक function apply कर रहा हो मुझे answer मिल रहा है y ठीक है अगर मैं सोचूंगे नहीं यार मुझे वापस मेरे input चाहिए तो मैं क्या करूँगा reverse direction में जाओंगा बारी बारी पहले मैंने add 3 किया था तो अब मै subtract 3 करूँगा और फिर मैंने multiply by 2 किया था तो अब मैं divide by 2 करूँगा तो मुझे मेरा original input वापस मिल जाएगा जिस तरह मैं जो है वो अभी मैंने तुम्हाँ साथ example share की तो reverse में मुझे वापस अपना input मिल जाता है original में मुझे output मिलता है जिसको मैं range कहता हूँ और reverse में मुझे वापस मेरा input मिल जाता है जिसको मैं domain कहता हूँ ठीक है यह कैसे मिलता है इसके पूरे steps है वो हम follow करेंगे और question को solve करेंगे अभी मैं तुम्हें सिफ एक थोड़ा सा introduction देना चाहरा हूँ कि inverse function जो है ना वो हमारे पास basically reverse of a function है और यह क्यों apply करते है यह इसलिए apply करते है कि we question वापस हासिल करने के लिए जो है ना फिर आप reverse direction में आते हो तो वो जो reverse direction में आ रहे हो ना वो basically inverse of a function है तो inverse of a function से मुझे input मिल जाता है अच्छा अब इसकी कुछ जो है ना वो जायर सी बात है limitations भी है for example inverse जो है ना वो हर किसी function का नहीं होता जैसे मैंने यहाँ एक example तुमा repeat नहीं हो रहा तो ऐसा function कहलाता है one one function मतलब एक input पे एक ही output है तो इसको मैं कहता हूँ one one function लेकिन इसके बिलकुल contradictory अगर ऐसा है कि मेरे पास input एक है और मेरे पास output दो है जैसे मेरे पास देखो two पे भी output 12 पी आ रहा है और three पे भी output 12 भी आ रहा है तो इसको मैं बोलूँग function में जाओंगा तो वह inverse of a function होगा तो अब ज़रा गौर करो कि अगर मैं f का inverse निकालना चाह रहा हूं ठीक है f का inverse निकालना चाह रहा हूं मतलब अब मैं चाह रहा हूं कि two से वापस one पे कैसे जाओ four से वापस two पे कैसे जाओ seven से वापस three पे कैसे जाओं तो मैं inverse use के लिए मैं छोटा सा minus one use करूंगा this is inverse of a function और यह मैं negative मतला ulti direction में जाऊँगा तो जब मैं two use करूंगा तो i will get one जब मैं inverse function four use करूंगा inverse function जब मैं four पर use करूंगा तो i will get the original number that is two जब मैं inverse function seven पर use करूंगा तो मुझे three मिलेगा this is the definition of inverse function ठीक है यह one one function है लेकिन अगर मैं non one one function पर apply करता हूं function inverse तो यह देखो कि अगर मैं eight use करूं तो eight पर मुझे answer मिलेगा one लेकिन अगर मैं 12 use करता हूं तो 12 पर मुझे दो answers मिलेंगे two or three जो के function की definition नहीं है function कहता है कि एक input पर आपको एक ही output मिलना चाहिए अगर एक से ज़्यादा output मिल रहा है तो इसका मतलब है वह function नहीं है तो इसका मतलब है कि non one one function का inverse नहीं होता वह दरा देख लेता है हमारे पास तीन step से inverse function find out करने के लिए और यह चीज़ याद रखना है कि inverse जो है मेरे पास मुझे function दिया हुआ है ठीक है तो function is f of x is equal to 2x plus 1 उसमें मुझे कहा है कि मेरे पास एक function है उसका input x है और जब मैं उस x input पे function apply करता हूं 2x plus 1 ठीक है यह मेरा function है output क्या मिल रहे है range क्या मिल रही है वो मुझे नहीं पूछ रहा ना वो दे रहा है वो मुझे यह कह रहा है कि you have to find the inverse of this function इसका जरा inverse find out करके बताओ कि इसका inverse क्या होगा ठीक है तो उसके लिए मेरे पास कुछ steps है पहले वो मैं steps तुम लों को दिखाता हूं उसके बाद फिर की example solve करेंगे मेरे पास तीन basic steps है ठीक है in order to get in order to find the inverse of a function I have three basic steps the first step is put the function equal to y जो भी आपका function question में given है आप उसको y के बराबर कर दोगे पहला step ठीक है for example मेरे पास जो है वो मैं दोबारा जाता हूं नीचे मेरे पास जो function था वो था 2x plus 1 तो first step कहता है कि 2x plus 1 को y के बराबर कर तो मैंने पहला step कर दिया let y is equal to f of x और मैंने y के बराबर कर दिया अपने given function को जो question में given था this is the first step यह तुम्हें याद रखना है कि हमेशा first step में you have to put your function equals to y ठीक है तो पहला step क्या हो गया put your function equals to y अपने function को जो question में given है उसको y के बराबर कर दो ठीक है second step rearrange to give x in terms of y मतलब x को subject बनाओ इसका simple मतलब है rearrange to give x in term of y means you have to make your subject x x को subject बनाओ ठीक है अब इसका क्या मतलब है इसको भी देख लेते है first step कहता है put your function equals to y आपने जो question में function given था 2x plus 1 उसको y के बराबर कर दिया पहला step second step कहता है x को subject बनाओ x को subject बनाने का मतलब है x को अलग करो बाकी सारी चीज़ो को shift करो तो यहां लिखावा है y is equals to 2x plus 1 तो पहले मैं in order to make x as my subject I have to shift this plus 1 on the other side यह plus 1 जब दूसी साइट पे जाएगा तो यह minus 1 हो जाएगा और फिर मुझे x को alone करना है तो x के साथ 2 यहां multiply हो रहा है 2 को वहाँ भेज़ूंगा तो divide हो जाएगा जब मैंने x को subject बना लिया त तो y minus 1 upon 2 ठीक है यह second step था first step put your function equals to y second step make x as your subject जो दो step कर लोगे तो दो step को करने के बाद जो third step है final step उसमें कहता है कि जिस side पे x लिखा है उस side पे तुम f inverse x लिख दो और जो दूसरी side है वहाँ जहां जहां y लिखा है उसको replace कर दो x के साथ यह तीन steps है ठीक है third step में दुबारा explain कर देता हूँ पहला step कहता है put the function equals to y second step कहता है x को subject बना लो third step कहता है जहां जहां x लिखा है उसको replace कर दो f minus 1 x से एक side पे और जहां जहां y लिखा है उसको replace कर दो x से क्या मतलब हुआ इसका मैं अभी explain कर देता हूँ ठीक है इधर तक समझ में आ गया था x is equals to y minus 1 upon 2 हो गया अब last step कहता है कि जहां जहां x लिखा हुआ है उसकी जगह पे आप लिख दोगे f inverse x और जहां जहां y लिखा हुआ है आप उसकी जगह पे x लिख दोगे तो this is the method of finding the inverse of a function put the function equals to y first step second step make the subject x third step जहां जहां x लिखा है वहां f inverse x लिख दो और जहां जहां y लिखा है वहां x से replace कर दो इसको ठीक है इस example को copy करो फिर एक और एक और example करते है और तीनो steps याद रखना बार बार जो है मैं उसको इसलिए repeat कर रहा हूं ताकि तीनो steps याद हो जाए first step put the function equals to y अपने function को y के बराबर करो second make x as your subject third जहां जहां x लिखा है वहां f inverse x लिख दो और जहां जहां y लिखा है उसको x से replace कर दो यह भी solve है ठीक है center में ले आता है इसको थोड़ा सा चलो this is the second example again a function has been given 5x-4 हमें एक function दिया है 5x-4 ठीक है और we are asked to find the inverse of this function हमें inverse find out करने है ठीक है तीन steps याद रखने है the first step कहता था put your function equals to y हमेशा अपने function को पहले y के equal करोगे तो तुम लिखोगे let y is equal to f of x और y is equal to 5x-4 this is the first step हमेशा अपने given function को जो question में given है उसको y के बराबर कर दो this is the first step यह हमने first step कर लिया ठीक है यह इसको मैं number one लिख देता हूं क्योंकि this is my first step मैंने function को y के बराबर कर दिया second step कहता है make x your subject x को subject बनाओ सारी चीज़ों को shift करो दूसी side पे तो यह है minus 4 जब इसको shift करोगे दूसी side पे तो यह बन जाएगा plus 4 ठीक है मैंने इसको इस तरह लिख लिए 5x-4 equals to y क्योंकि मुझे x को subject बनाना है तो यह minus 4 जब दूसी side पे shift होगा तो यह positive 4 हो जाएगा और यह 5 यह multiply हो रहा हो दरजा के divide हो जाएगा तो मैंने x को subject बना लिया this is my second step यह मेरा second step पे complete हो गया first step कहता है y के बराबर करो ठीक है कर दिया second step कहता है x को subject बना लो वो भी कर दिया मैंने third step कहता है जहां-जहां x लिखा है उसकी जगा replace कर दो f inverse x से और जहां-जहां y लिखा है उसको replace कर दो x से so this is the method of finding the inverse of a function, three steps है, three steps को follow करो और you will get the inverse of a function ठीक है और याद रहे कि inverse of a function से one one function का होता है ठीक है अगर वो question में बोलेगा तभी हम inverse find out करेंगे नहीं बोलेगा तो हम find out नहीं करेंगे अब next question में मेरे पास example है उस example में वो मुझे फिर एक function दे रहा है वो कह रहा है f of x is equals to x upon x minus 2 ठीक है function उसने मुझे बता दिया x upon x minus 2 है और वो कह रहा है कि domain इसकी domain all the values of x है other than 2 2 के इलावा जितनी x की values है वो सारी इसकी domain है ठीक है अचा अब वो मुझे तीन चीज़े find out करने के लिए कह रहा है first thing is you have to find f5 ठीक है मतलब input को replace करो 5 से और मुझे बताओ के मेरा answer क्या रहा है second part में वो कह रहा है के find the inverse of this function इस function का inverse find out करो और third में वो मुझे कह रहा है कि f inverse to find out करके बताओ के उसकी value क्या रही है ठीक है तो तीन मुझे चीज़े find out करनी है a b और c पहले मैं a से start करता हूँ यहां मेरे पास input x है ठीक है तो यहां आपको हर जगा function में x नजार रहा है अब मुझे find out करना है f of 5 इसका मतलब है कि मुझे x की जगह पे 5 replace करना है तो जब मैं x की जगह पे 5 put करूँगा तो मेरा answer क्या आजाएगा f5 का 5 upon 3 5 upon 3 आजाएगा ठीक है तो मुझे सिर्फ x की जगह पे 5 replace करना है तो यह 5 जो है वो numerator में आजाएगा और जब मैं denominator में लिखना चाहूंगा तो 5 minus 2 मेरे पास आजाएगा 3 तो मेरा answer आजाएगा वो आजाएगा 5 upon 3 और अगर मैं इसको अपने mixed numbers में लिखना चाहूं तो answer one whole number 2 upon 3 आजाएगा ठीक है अगर मैं इसको divide कर लूँ क्योंकि यह improper fraction है तो मैं improper fraction में लिखता नहीं हूँ तो 3 बंदा 3 हो जाएगा और यह 2 हो जाएगा ठीक है और इसको लिखने का तरीका क्या होता यूं करके लिखते है इस विल बी वन होल नंबर चाहरो फफाइब तो मैंने फाइंड आउट कर लिया एफ और फाइब नेक्स स्टेप में वो मुझ्से कह रहा है कि यू आप तो फाइंवर्स फॉंक्शन तो इंवर्स फॉंक्शन फाइंड आउट करने के लिए विए थी स्टेप सर एफ माइन इस फ्रेट फाइंड आउट कर लिया ओर्स आउट कर लिया अर्स तेप कहता है में एक से यू आपका फॉंक्शन फॉंक्शन विद वाइ जो भी आपका फंक्शन में गिवन आ उसको य के बराबर करो इस इस द फर्स टेप यह मैंने फिर्स टेप कर लिया ठीक है और से ब कहता है make x as your subject x को subject बनाने के लिए मैं क्या करूँगा इस x-2 को यहां shift करूँगा y के साथ multiply करूँगा ठीक है कुग मुझे x को subject बनाना है तो मुझे सारे के सारे x एक side पर चाहिए तो मैं x-2 को shift करता हूँ यहां y से जब multiply करा हूँगा तो y multiply by x y x हो जाएगा और y multiply by 2 minus 2y equals to x अब सारे x को एक जगा पर जमा किया ठीक है यह जो minus 2y था इसको shift कर दिया यह positive 2y हो गया और यह जो x था यह side पर आके minus x हो गया x को मैंने common लिया तो bracket में आ गया y minus 1 ठीक है and since I have to make x as my subject तो यह y minus 1 यह multiply हो रहा था दूसरी side पर जाके divide हो जाएगा तो मैंने जो है वो अपना second step भी कर लिया this is my second step मैंने x को subject बना लिया x को subject बनाने का मतलब है कि मैंने सारी चीजें दूसरी side पर shift करनी x को alone कर दिया ठीक है और फिर थर्ड step कहता था कि जहां जहां x लिखा सब्सक्राइब है उसको replace कर तो x के साथ तो you will get your inverse function inverse function आ रहा है f-1 of x is equal to 2x upon x-1 तुम लोग भी चेक करो तुम लोग अभी यही आ रहा है sir मेरा minus 2x upon 1 minus x आ रहा है ठीक है वह तुमने जो है वह minus minus common ले लोगे तो minus cancel हो जागा यही बन जाएगा तो हमारा आ रहा है minus 2x upon 1 minus x आ रहा है तो नीचे से minus common ले लो तो x-1 हो जाएगा और minus minus cancel हो जाएगा यही बन जाएगा साही है ठीक है अच्छा अब और फिर पार्ट c में मुझे कह रहा है कि find the inverse of 2 ठीक है f minus 1 of 2 find करो मतलब मुझे जह है वह आप x की जगह पे 2 put करना है जहां-जहां मुझे x नजर आ रहा था मैंने उसकी जगह पे 2 put किया तो 2 multiply by 2 4 हो गया और 2 minus 1 1 हो गया तो 4 upon 1 is 4 इसका जो पार्ट c का अंसर आ गया वो आ गया 4 इक है तो inverse find out करने के लिए मेरे पास 3 जो basic steps हैं बिल्कुल उसी तरह उसको follow करो तो इसने मुझे inverse बोला था तो मैंने inverse find out किया अगर यह नहीं बोलता तो मैं नहीं find out करता ठीक है क्योंकि क्वेस्टिन में हर बार वो mention नहीं करता कि यह one one function है example देखो इस example में उसने मुझे एक function दिया हुए f of x is equals to x upon x minus 2 ठीक है यह function given है और यह जो है वो उसकी domain है मतलब domain बता रहा है कि सारी x की values है other than 2 2 नहीं है 2 के लावा जितनी आप x की values दोगे वो सब इसकी domain है ठीक है function देने के बाद मुझे से तीन parts उसने पूचा है first part में कह रहा है कि f of 5 find करो second part में कह रहा है कि f inverse x find out करो और third part में कह रहा है कि उसी inverse में अब input को change करो 2 और मुझे बताओ कि क्या value आ रहा है ठीक है तो first part था f 5 ठीक है तो अब जहां जहां यह जो function था यह x के लिए था ठीक है यह x के लिए था मतलब इसका input x था तो मुझे जो है वो हर्जा का x नजर आ रहा था अब मुझे 5 चाहिए तो इसका मतलब है कि मैं अपने input को 5 से replace कर देता हूँ x की जगह पे अब मैं 5 put कर देता हूँ ठीक है तो जब मैं x की जगह पे 5 put करूँगा तो numerator में 5 आ जागा और denominator में x से 5 तो 5-2 आ जागा 3 तो 5 upon 3 को मैंने जो है वो mix number में convert करके मैंने अपना answer लिख दिया f of 5 जो है वो मेरे पास आ रहा है one whole number 2 upon 3 ठीक है तो यह first part का answer हो गया second part में उसने मुझे बोला था कि inverse find करो इस function का inverse find out करने के लिए मेरे पास 3 steps है मैं उन 3 steps को follow करूँगा और मुझे inverse मिल जाएगा पहला step कहता था put your function equals to y तुमारे पास जो भी function question में given है उसको y के पराबर करतो तो मैंने y is equals to x upon x minus 2 कर दिया this is my first step second step कहता था make x is as your subject x को subject बनाओ x को एक side पे रखो बाकी सारी चीज़ों को दूसरी side पे shift करो तो x को subject बनाने के लिए मुझे थोड़ी सी working करनी पड़ी क्यों मैंने इस x minus 2 को shift किया यहां और इसको y से multiply किया तो जब y को x minus 2 से multiply करूँगा तो y x से भी multiply होगा y multiply by x will give me y x और y को मुझे minus 2 से भी multiply कराना पड़ेगा तो this will give minus 2y equals to x क्योंकि मुझे x को subject बनाना है तो I have to shift all the x on one side कि जो minus 2y था इसको मैंने दूसरी side पे shift किया यह positive वो 2y हो गया और यह x यहां आके negative x हो गया अब एक x इदर भी है और एक x यहां भी था मैंने step miss किया ठीक है और मैंने फिर x common ले लिया तो मेरे पास bracket में आ गया y minus 1 ठीक है तुम लोग पहले step show करोगे इस x को यहां shift करोगे minus 2y को यहां shift करोगे फिर x को common लोगे तो you will get y minus 1 in the bracket और यहां आ जाएगा 2y अब since I have to make x as my subject x के साथ y minus 1 multiply हो रहा है इसको दूसरी side पे shift कर दो यह उदर जाके divide हो जाएगा तो x will be equal to 2y upon y minus 1 ठीक है यह मेरा second step हो गया मैंने अपने x को subject बना लिया third step कहता था जहां-जहां x से उसको replace कर दो f inverse x से और जहां-जहां y उसको replace कर दो x से तो मैंने जो है वो यही काम किया x की जगा पे मैंने लिखा f inverse of x equals to जहां-जहां y था मैं उसको replace कर दिया x से so this is the inverse of this function यह मैंने inverse find out कर दिया last step में कह रहा है inverse में input change करके 2 डाल के देखो कि क्या अंसर आ रहा है जहां-जहां तुम्हें एक्स नजर आ रहा है तुमने वहां 2 पूट कर देना है जब आप यहां 2 पूट करोगे तो 2 multiply by 2 will give me 4 और जब आप यहां 2 पूट करोगे तो 2 minus 1 is 1 तो 4 upon 1 is equals to 4 तो f inverse of 2 is equals to 4 यह पार्ट सी खांसर आ लोगे ठीक है इसी तरह के मैंने तुम लोगो एक exercise 9.3 का जो है मैंने question तुम लोगो homework में दिया है एक question हम अभी कर लेता है ठीक है 9.3 का मैंने question number 3 तुम लोगो homework में दिया है टीन questions हम लोगो और practice के मिल जाएंगे question number 3 of exercise 9.3 that is on page number 217 उसके सिर्फ part A, B of C करना है हम लोग question number 6 try कर लेते है question number 6 में उसने जो है वो यह भी 9.3 का ही है ठीक है इस question में उसने मुझे function दिया हुए फिर f of x is equals to 6x minus 2 upon x ठीक है दुबारा मुझे एक function मिल गया है और domain उसने मुझे बोली है कि x की सारी values है greater than 0 0 के 0 से जितनी भी बड़ी values है उस सारी की सारी जो है वो इसका domain है ठीक है और यहां मुझे इसने दो parts बोले है first part में तीन parts बोले है उसने basically आ मुझे यह book का question है तुमारा first part में वो कह रहा है कि f inverse minus 1 find out करो और second part में वो मुझे कह रहा है कि f inverse minus 4 find out करो ठीक है अच्छा यहां इसने मुझे f inverse find out करने के लिए नहीं बोला तो मैं इसको different तरीके से को मैं करके दिखाऊंगा तो तुम लोग यह भी देख लो कि कैसे जो है वो हम इस तरह के question को solve करते हैं यहां मैं inverse find out नहीं करूंगा मैं इसी को solve करने की कोशिश करूंगा ठीक है तो इस question को start करें yes sir यह question number six है तुमारी book का 9.3 कर तो first part में यहां लिखावा था f-1 of minus 1 तो सबसे पहले मैंने अपनी line लिखी let a is equal to a कोई भी variable है ठीक है यहां मैं inverse find out नहीं कर रहा मैं इसको different method से solve पर रहा है तो इसलिए मैं तुम्हें बोला था कि अगर question में वो तुम्हें inverse find out करने के लिए नहीं बोले तो तुम अपनी मर्जी से खुद inverse find out नहीं करना क्योंकर inverse हर function का नहीं होता वन वन function होगा तो inverse होगा वरना नहीं होगा ठीक है यह चीज़ clear है चलो अब हम इस question को start करते है तो मैंने सबसे पहले लिखा let a is equal to f inverse minus 1 ठीक है अब यह जो f inverse minus 1 है इसको मैं दूसरी साइट पर shift कर दूँगा तो यह इस तरह बन जाएगा कि f of a equals to minus 1 ठीक है क्योंकर यह inverse है मैं हमने यही चीज़ start में देखी थी नहीं start में जब मैंने तुम लगो example share की थी तो examples में मैंने तुम्हें इसी तरह बताया था ना कि f of 1 अगर 2 है तो f inverse of 2 जो है वो 1 के बराबर होगा ठीक है तो यहां मैंने यही वाला concept यूज किया कि अ अगर function को दूसी साइट पर shift करो तो वो inverse बन जाता है और inverse को दूसी साइट पर shift करो तो वो function बन जाता है इसको समझने का आसान तरीक है यह भी हो गया ठीक है अब मैं क्या करूंगा कि जहां-जहां मेरे function में x नजर आ रहा है वहां मैं a लिखूंगा और उसको बराबर कर दूँगा minus 1 के तो मेरे function में जहां-जहां मुझे x नजर आ रहा था यहां एक x यहां पर और एक x यहां पर तो मैं दोनों जगा पर a लिख दूँगा क्योंकर मुझे अब a चाहिए तो यह बन जाएगा six a minus two upon a equals to minus one और फिर मैं इसको mathematically solve कर लूँँगा जैसे मैं solve करता हू cm लिया पहले मैंने ठीक है यहां one था और one और a का cm कितना आता है a तो यहां भी मुझे ऐसे multiplied करना पड़ा और यहां भी मुझे a Cisco करना पड़ा तो a को जब six a से multiplied करूंगा तो यह six a square हो जायगा और यहां से मुझे किसी को multiplied करना तो यह minus two हो जाएगा और यह जो denominator में a आ के quadratic equation बना लेता हूँ, quadratic equation बनाने के बाद इसके मैंने factorization कर लिये, factors मुझे चाहिए 12 के, क्योंकि 6 multiply by 2 12 होता है, और 12 के ऐसे 2 factors जो हैं, वो 4 और 3 है, 4 times 3 is 12, और positive sign, देखो middle term का sign positive है, इसका मतलब बड़े factor को हमेशा positive sign दिया, इसको जब मैंने common लिया, common लेके जब मैंने solve किया, तो मेरे पास 2 answers आ रहे थे, एक answer आ रहा था, A की value आ रही थी half, और एक answer मेरे पास आ रहा था, A की value minus 2 upon 3, चुक्छे उसमें मुझे question में बोला हुआ है, कि X की सारी positive values है, X की values सारी positive है, इसका मतलब है कि मैं अपना answer जो है, वो इसको ignore कर दूँँगा, और मेरा जो answer आ रहा है, f of minus 1 का, वो कितना आ रहा है, f inverse minus 1 is equals to half, दुबारा इसको दिखाता हूँ, दुबारा, question में मैंने कुछ नहीं किया, मैंने start में सबसे पहले एक variable introduce करा दिया, और मैंने अपने पूरे question को उसके बराबर कर दिया, अब यह जो inverse function था, यह जब दूसरी side पे shift हुआ, तो यह proper function मन गिया, f of a equals to minus 1, और अब मेरे पास function में जहां जहां x था, मैंने उसको a से replace करके, equals to minus 1 करके solve कर लिया, quadratic equation मैंने quadratic equation को solve किया, दो values आई, और negative value को मैंने ignore कर दिया, क्योंकि उसमें मुझे बताया है, कि मेरे पास जो सारी values है, वो positive है, इसी तरह मैं part b को भी solve करूँगा, ठीक है, अगर part a तुम लोगो समझ माया है, तो part b विलकुल इसी तरह है, सबसे पहले मैंने variable introduce करा, यहां मैंने a रखा था, यहां मैं b रख देता हूं, ठीक है, तुम्हारी मरसी है, कोई भी variable introduce करा दो, तो b will be equals to f inverse minus 1 minus 4, तो यह जो inverse है, जब यह दूसरी side के shift होगा, तो यह हो जाएगा f of b equals to minus 4, और अब मैं क्या करूँगा, function में जहां, जहां मुझे x नदर आ रहा है, मैंने b put किया, और इसको बिल्कुल उसी तरह solve करना शुरू करूँगा, lcm ले लूँगा, यहां one है, यह मेरे पास b हो जाएगा, यह six b square हो जाएगा, जैसे मैंने भी question solve किया, बिल्कुल उसी तरह, यह six b square हो जाएगा, यह minus two हो जाएगा, यह equals two, minus four हो गया, यह हो जाएगा, six b square, minus two, इसको shift कर दूँगा, b माँ जाके multiply हो जाएगा, यह हो जाएगा, minus four b, और हम मैं दोबारा इसकी quadratic equation मना लेता हूँ, b को shift कर लेता हूँ, इस साइट पर, यह हो जाएगा, six b square, minus four b, जब इदर आएगा, तो यह positive का, four b हो जाएगा, और यह minus two, as it is रहेगा, इदर, equals to zero, यह quadratic equation बन गई, इसक्टराइज कर लेता है, six or two, वही 12 बन रहे हैं, ठीक है, six or two, इसक्टराइज बन रहे हैं, अब मुझे क्या करना पड़ेगा, और six or two ही ले लेता हूँ, चुक्ए मुझे four चाहिए, ना तो six or two ले लेता हूँ, तो six b square, और चुए पॉजिटिफ साइन है, बड़े पेटर का, तो बड़े फेक्टर को positive दे दिया, माइनस टू भी कर लो और माइनस टू इकोर सु जी लो और कॉमन ले लिया है यासे 6 भी ले लो तो जब आप 6 भी लो होगे तो इस विल बी प्लस वन और यहां से माइनस टू कॉमन ले लो तो यह दूबारा भी प्लस वन हो जाएगा इकोर सु जी लो कर दो डोनों ब्रैकेट से मागए तो एक ब्रैकट मेरे पास आ गया है भी प्लस वन और एक ब्रैकट मेरे पास आ गया है 5b-2 एक वैल्यू में पास B की माइनस वन आ गई जो कर दूंगा तो उसने मुझे बोला है कि सारी वैल्यू उस पॉजिटिव है एक वैल्यू मेरे पास आ गई माइनस वन और एक वैल्यू मेरे पास आ गई वन अपॉण फ्री इसका मत्ब है कि F इन्वर्स माइनस पॉर इस एक्वल्स तू वन अपॉण इसे मैं नेगेटिव वैल्यू को जो है वो एक्नोर करते हुआ लास पार्ट में मुझे कह रहा है फाइंड दे वैल्यू आप एक्स एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करो जब F उफ एक्स जो है वो वन के बराबर है तो मेरे पास जो फंक्शन है मैं उसको वन के बराबर करके सॉल्फ पर लेता हूं जल्दी से फंक्शन मेरे पास है सिक्स एक्स माइनस टू अपॉन एक्स को आप इक्वल सु वन कर दो क्या आपको वेस्टिन में गिवन है कि आपको फंक्शन वन है और इसको सॉल्फ पर लेता है ठीक है यह भी कॉड्रेटिक बन जाएगा बिल्कुल उसी तरह तो इसको भी डिरेक्ट सॉल्फ पर लेता यह बंजाएगा six x square lcm लोगा तो यह बंजाएगा six x square minus two equals two x डारेक्ट कर दिया मैंने चलो तो एक बास इसकी जल्दी से x की values फाइंड लेता है quadratic बना लोगा इसको तो यह बंजाएगी six x square और यह माइनस एक्स हो जाएगा और माइनस टू हो जाएगा इकल्स जीरो और यहां से अब दोबारा भाई है थ्री और फोल देलोगे, ठीक है 3 और 4 लेके करोगे यह बन जाएगा x2-4x क्योंकि middle term का sign negative है तो बड़े factor को negative का sign दे दिया और फिर आपको plus देना पड़ेगा 3x और minus 2 ठीक है अब जब इसको आप लोग common लोगे common लेने के बाद आपके पास दो brackets आएगे ठीक है 2 upon 3 जब आप यहां से common लोगे common लेके solve करोगे इस तरह तो बिलकुल यह इसी तरह का सवाल है ठीक है यह बिलकुल इसी तरह का question है तो इसमें जो मेरे x की value आजेगी वो आजेगी 2 upon 3 यह मैंने direct कर दिया अगर मैं कर दूँ में पर time तो है वैसे मैं जल्दी से कर दूँ यहां से मैं 2 को common ले लेता हूं 2x और जब मैं 2x common ले लूँगा तो यहां आ जाएगा मेरे पास 3x minus 2 और यहां से मैं plus 1 common ले लेता हूं तो bracket में 3x minus 2 खिरा जागा ठीक है इसके बाद कर लोग कर लेना के गया तो जगह कम होगी है मेरे पास इंवर्स को एक बार जल्दी से खोड़ा सा जो आज समझाया उसको revise करा दूँ अच्छा inverse function में मैंने तुम्हें से वितना बताया था कि inverse is basically reverse ठीक है inverse को reverse से याद रखो function को reverse कर दो तो वो inverse function बन जाता है हम लोग normally अपने input पे function apply करके output find करते हैं यहां हम क्या करेंगे output पे inverse apply करके अपने input find out कर लेगे ठीक है अच्छा मैंने और फिर तुम लोगों important point यह बताया था कि inverse जो हर function का नहीं होता सिर्फ one one function का होता है अगर non one one function है तो उसका inverse नहीं होगा तीन step से inverse function find out करने के लिए first step में वह आपसे कहता है कि put your function equals to y हमेशा जो भी function तुम्हें question में given है पहले उसको y के बराबर करो next step कहता है x को subject बनाओ x को alone करो एक side पर बागी सारी चीजों को दूसरी side पर shift करो और जब तुमने x को subject बना लिया तो third step कहता है replace x by f inverse x and y by x to get the inverse of a function कुछ questions हमने book के किये कुछ examples भी की थी दो examples मैंने अपनी तरफ से कराई यह वह book की example है जिसमें हमें एक function देके तीन पार्ट पूछे थे ठीक है इसमें इसने inverse find out करने के लिए बोला था तो मैंने inverse find out करके फिर उसमें 2 डालके जो है वह मैंने part c solve किया लेकर मैंने तुम लों next question दूसरे तरीके से भी solve करना सिखा दिया जिसमें मैंने inverse find out नहीं किया था